नमस्कार, NEXT9NEWS देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। साल के अंत में विधानसभा चुनाव होने हैं और इस वक्त सभी दल तैयारियों में जुटे हुए हैं। तैयारियों के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर भी देखने को मिल रहा है। बात यहां पर राजस्थान की, क्योंकि राजस्थान में भी विधानसभा चुनाव है, जिसे लेकर बीजेपी और कांग्रेस के बीच जुबानी जंग तेज होती हुई नजर आ रही है। दरअसल आपको बता दें कि बीते 10 सितंबर को कांग्रेस महासचिव priyanka gandhi vadra टोंक जिले में पहुंची थी, राजस्थान के टोंक जिले में, जहां पर उन्होंने जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान priyanka gandhi vadra ने जनता से अपील की कांग्रेस को वोट देने की और साथ ही कई अहम मुद्दों पर वो खुलकर अपनी बात रख, बात को रखती हुई भी नजर आई। इसके साथ priyanka gandhi vadra ने भारतीय जनता पार्टी पर भी निशाना साधा कई मुद्दों को लेकर, जी ट्वेंटी को लेकर भी साफ तौर पर priyanka gandhi vadra कहती हुई नजर आई कि विदेशी मेहमानों से भारतीय जनता पार्टी देश की असली तस्वीर को छुपा रही है। उनका सीधे-सीधे इशारा था कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से पहले जिस तरह से बेजुबान जानवरों को बड़ी ही बेरहमी से घसीटते हुए ले जाकर उन्हें बंद कर दिया गया, इस दौरान जानवर काफी ज्यादा तड़पते हुए रोते बिलखते नजर आए और साथ ही जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन जिस स्थान पर किया जा रहा था उसके आसपास की झुग्गी झोपड़ियों में रहने वालों को और झुग्गी झोपड़ियों को हटा दिया गया। इस मुद्दे को लेकर priyanka gandhi vadra, अ, आ, हमला करते हुए नजर आई बीजेपी पर। अब priyanka gandhi vadra के इस वार पर पलटवार बीजेपी की तरफ से हो चुका है। दरअसल आपको बता दें कि बीजेपी नेता शहजाद की तरफ से साफ तौर पर priyanka gandhi vadra पर हमला किया गया है। उन्होंने Twitter पर priyanka gandhi vadra के उस संबोधन का एक छोटा सा क्लिप शेयर किया है। पहले आप उस वीडियो को सुन लीजिए कि आखिरकार उस वीडियो में priyanka gandhi vadra क्या कुछ कहती हुई नजर आ रही हैं।
आज सुबह तो मैंने देखा कि इनके जी ट्वेंटी जब हो रहा था तो बारिश आई और सारा जितना। आज सुबह तो मैंने देखा कि इनके जी ट्वेंटी जब हो रहा था तो बारिश आई।
तो देखा आपने और सुना भी। अब इस वीडियो को शेयर करते हुए शहजाद पूनावाला ने साफ तौर पर priyanka gandhi vadra पर तंज कसा। तंज कसते हुए वो उन्हें लेकर एक बड़ा बयान देते हुए भी नजर आए। साफ तौर पर शहजाद पूनावाला ने न केवल priyanka gandhi vadra बल्कि पूरी की पूरी कांग्रेस पार्टी पर भी निशाना साधा। निशाना साधते हुए वो अपने ट्वीट में क्या कुछ लिख रहे हैं अब आपको वो भी विस्तार से समझा देते हैं। दरअसल आपको बता दें कि priyanka gandhi vadra के इस वीडियो को शेयर करते हुए शहजाद पूनावाला ने लिखा, क्या ये प्रोग्राम इनका और उनका है या भारत का है? इतना ही नहीं, पूनावाला ने आगे आ, कहा कि ये परिवार की मानसिकता की समस्या है जो हमेशा इस चीज पर विश्वास रखता है जो देश का है वो इनका परिवार का है। वह बस प्रकट कर रही है, साफ तौर पर नजर आ रहा है। तो देखा आपने कि किस तरह से साफ तौर पर priyanka gandhi vadra को लेकर शहजाद पूनावाला ने कहीं ना कहीं एक बार फिर से इंडिया वर्सेस भारत का मुद्दा उठा दिया। दरअसल आपको बता दें कि जब से विपक्ष ने अपने गठबंधन का नाम इंडिया रखा है, तब से अब बीजेपी और कांग्रेस के बीच इंडिया बनाम भारत को लेकर भी जंग छिड़ चुकी है। सवाल ये उठ रहा है कि जिस तरीके से इंडिया भारत के बीच ये जो एक जंग छिड़ी हुई है नाम को लेकर, क्या वो सही है? क्या लगता है आपको? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप सभी देखते रहिए NEXT9NEWS। नमस्कार।